सरहत के उस पार में खुशामदीद स्वागत दोस्तों आज के प्रोग्राम में बात करेंगे कि यह जो दुनिया में इस वक्त महौल है आप जहां मरजी चले जाएं हिंदोस्तान से लेकर पाकिस्तान मिडल इस्ट यॉरप नॉर्थ अमेरिका जहां कहीं भी देखेंगे तो आ इस हद तक बढ़ चुकी हैं कि लोग अब एक दूसरे का पॉइंट ओ व्यू सुनने के लिए भी तयार नहीं हैं या तो आप उनकी बात मानें अगर नहीं मानते हैं तो वो सीधा सीधा आपको दुश्मन समझ बैटते हैं मैं बात कर रहा हूँ अभी हाल ही में देखें दो उसको जो है डिफेंड करने की कोशिश करते रहते हैं कुछ ऐसा ही यह जो इसराइल और पैलस्टाइन का इशू है इसे लेकर हम देख रहे हैं आप दुनिया के किसी भी काबले जिक्र मुल्क में चले जाएं शहर में चले जाएं हर जगाएं पर प्रोटेस्ट हो रहे हैं और प्रोटेस्ट इसी बात पर हो रहे हैं कि कोई इसराइल के साथ है तो कोई फिलस्तीन के साथ है ऐसे में एक सवाल मेरे जहन में आ रहा था कि यह जो ग्लोबलाईजेशन का प्रोजेक्ट है यह जो दुनिया को करीब लाने की जो हमारी कोशिशे हैं उसका क्या बनेगा चंद सालों के अंदर ही खत्म हो जाएगा लेकिन अब ऐसा लगता है कि globalization के इस ख्वाब को शायद जो है हम कभी भी reality के अंदर उतरते हुए कभी नहीं देखेंगे दो साल पहले जब करोना वाइरस की बात हो रहे थी तो बहुत बड़ा इसका एक जो है लोगों ने यह मतलब मिकाला कि भाई अब यह जो दुनिया है ब्लॉक हो गई है किस तरह से हम अपने अपने मुल्क में हमने लोगों को जू के अंदर जैसे चिडिया अगर के अंदर लोगों हम जानवरों को बंद कर देते हैं वैसे हमें बंद कर दिया गया और आज भी हम यह देख रहे हैं कि मजहब की बुनियाद पर लोग एक दूसरे से लड़ रहे हैं जगड रहे हैं तो ऐसे में हमारा बने क्या इस यह जो कौन है इंसानों की पूरी दुनिया के अंदर इसका क्या मुस्तक्बिल है यह एक छोटा सा सवाल है जिसे लेकर मैं आज हाजिर हुआ हूँ हमें जी जोइन किया है बैरेस्टर हामिद बशानी साहब ने प्रोग्राम में आपका खेर मद्दम है बशानी साह आपका शुक्रिया जिनाम तेंक यू जैसा कि मैंने कहा बशानी साहब यह जो इस वक्त हम प्रोटेस्ट देख रहे हैं और इन प्रोटेस्ट के अंदर जो स्लोगन्स लोग रेज कर रहे हैं जिस तरह हैं कि तलखिया हमारे बीच बढ़ रहे हैं आपको यह जो इनसानी जा का मुस्तक्बिल है यह किस तरफ जाता हूं दिखाई दे रहा है क्या कभी ऐसा हो पाएगा कि पूरी दुनिया से यह तमाम बॉर्डर्स खत्म हो जाएंगे और हर इनसान दुनिया में कहीं पर भी जाने के लिए आजाद होगा सोचता तो मैं यही था लेकिन अब थोड़ा उसकी वज़ाई है कि इनसान जो है वो तज़र्बात से सीखता है और तज़र्बात में जाहरा अच्छे और बुरे दूनियुन किसम के तज़र्बात शामल होते हैं और यह तज़र्बा जो इस वक्त हम कहर रहा हैं फैस्ट एंड एक्सपिरियंस यह भी उन्हीं बेशमार तज़र्बात में से एक है आल दो कि इसमें नफरत का रंग बहुत ज़्यदा नमाया है बहुत ही ज़्यदा नमाया है और वो इसकदर उसमें फोर्स है कि ऐसे लगता है कि पूरी दुनिया जो है वो नफरत के पीछे चल पड़ी है लेकिन इसमें मैं आपको यह बता यह कोई मैस खोफ नहीं है इस पर बहुत सारे सोचने वाले लिखने परने वाले इस बात पर अपनी जो है वो कंसर्ण शो कर रहे हैं तश्वीश का अजार कर रहे हैं कि यह जो कुछ इसराइल पलस्टाइन में हो रहा है यह रपीट होगा दुनिया के दीगर मामालिक में भी जहां जहां पर इस तरह के कानफलिक्ट्स हैं और जाहर है कि यह एक बहुत क्लासिकल किसम का कानफलिक्ट है जिसमें दो मुख्लिफ मजाइब भी इन्वाल्व हैं दो मुख्लिफ किसम की रेसिस भी हैं दो मुख्लिफ किसम के जो है वो एथनिक ग्रूप्स हैं एथनि का सबक कि जी हमें भी यही करना चाहिए और इस तरह के कानफलिक्ट को खत्म करने के लिए इसी तरह ताकत का इस्तमाल करना चाहिए तो मैं इसको इस नुक्ता नजर से देखता हूँ कि यह एक वक्ती अबार है और इसका एतने जल्दी जो है इस तरीके से फैलना यानि इस वक्त जो सिचुएशन है यह बात आपकी सही है कि अगर हम इसराइल वर्सिस पलस्टाइन कानफलिक्ट देखें तो उसके इर्द की दुनिया जिस तरह दो केम्पू में तक्सीम हो गई और जिस तरीके से इस्ट्री के बत्तरीन किसम के जो जराइम है उन से सर्फे नजर की जाती है उन से जो है आप बच्चते हैं या उन पे डिसकस नहीं करते हैं या उनको कोई इंपार्टन्स नहीं दे रहे हैं ये बड़ी खोफनाक बात है आप ये देखें कि जो यूनाइड़ नेशन का निई यर्क में जो डारेक्टर गालेबन था वो उसने जो राजिगनेशन दिया है तो उसने इसको टेक्स्ट बूक एग्सेंपल आफ जैनव साइड गेरार दिया है कि ये टेक्स्ट बूक एक्जेंपल है और यह वाकिया ही सही बात है कि आप किसी भी तरीके से किसी भी एंगल से आप इसको देखें तो हम लोग यह बिलीव करने के लिए त्यार ही नहीं हैं कि हमारे दोर में जब दुनिया एतनी सिविलाइजड हो गई और इनसानी जो आदरशे है और वैलियूज हैं उन्हें इतनी जड़ें पकर ली हैं तो उसमें इस तरह के बाकियात भी हो सकते हैं कि कोई मौलक या काम या फोज या ग्रूप आफ पीपल जो है इस तरह सरे आम जेनोसाइड करने शुरू कर दे और उसके खलाब कोई रदे अमल नहों एक तो होता है न जो लोगों को समझनी चाहिए और इससे लोग मुझसे एकसलाफ करते हैं लेकिन ये बड़ी इंपार्टेंट हैं एक ये कि ये जो यूनाइटिड नेशन की जो एक मित थी ये मकमल तोर पे फेल हो गई है मकमल तोर पे फलाफ हो गई है ये जो यूनाइटिड नेशन का जो conflict resolutions के लिए कोई बड़ी जंग हो जाए कोई बड़ा disaster हो जाए कोई बड़ा इस तरह का और ये मिट अब लोगों के जहने से क्यों निकली है मैं आपको बताता हूं कि दो फरीक जो इस वक्त इन्वाद बें आप दूनों की जो है वो documentation देखें इसराइल जो है उसका शिक्वा ये है कि युनाइटे नेशन एक bias किसम की इसराइल focused international एदारा है जिसको इसराइल के खलाफ कुछ कुछ कुछतें इस्तमाल कर रही है राइट फरम 1947 और उन्होंने जो अपनी documentation की है उसमें उन्होंने बताया है कि उस वक्त से लेके आज तक तक गरीपन एक सो पचास करारदा दें युनाइटिन डेशन ने ऐसी पास की है जो इसराइल को focus करके उसको कोई नो कोई काम करने का हुकम देती है कि ये करो ये ना करो यानि mandatory किसम की करारदा दें ये अलग बात है कि वो इस पर बात नहीं करते कि उसका रहते अमल इसराइल न 1947 से लेके तो जो है वो आज तैक जिसमें के उनको उन्होंने मुखलिव एदवार में तक्सीम किया 2014 के बाद कुछ साथ के करीब करारदा दें आ गई फ्रम 2000 तो 2014 जो है वो तकरीबन 50-30 करारदा दें आ गई इस तरह करके तो उन्होंने उसको बताया कि जिस से ये थाबत हो तूंके हाथ में एक टूल है जिसको वो इसराईल के खलाफ इस्तमाल कर रहे हैं यानि ये इसराईली गावर्मेंट की बाकाइदा एक सोची समझी किसम का स्टेंड है जिसका दूसरा मतलब है कि कते ही तोर पे एदमे इतमाद इस एदारे पे करने का जिसका आजार आपने देखा होगा कि कहीं इसराईली नमाइदे ने करादाद फाड़ के फैंक दी कहीं बाइकाट कर दिया कहीं इस तरह कर दिया अलंके मेंडेटोरी करादादें जो हैं हम और आप जैसे जो पालिटिक्स के तालब इलम है या हिस्ट्री के वो तो यही समझते हैं ना कि इस तरह बरेक्स है दूसरी दरह आप देखें यह है इसराईल की पोजिशन के वो समझते हैं कि डिस्क्रिमिनेशन है हमारे खलाफ यह असाल्ट है अन्डा स्टेट आफ इसराईल इंटरनेशनल कंस्पिरेसी है और यूनाइटिड नेशन जो है इंताई नकामा जानबदार और बाय यूनाइटिड नेशन हैं कि यूनाइटिड नेशन ने जो है वो आज तैक जो है वो शाट के करीब मेंडेटोरी किरारदातें पास की फलस्तीन के लिए और उस पर अमल नहीं करा सकती और इसराईल ने उनको बिलको करते ही तोर पह इंकार कर दिया वक्तन फखतन जब वक् सकी तो दो मुख्तलिफ मतारब गुरुप जो हैं जिनका कांफलिक्ट चल रहा है दूनों अपने अपने तोर पे किसी दुनिया की बात पर मुत्विक नहीं स्वाई एक बात के कि युनाइटिड नेशन बेकार है तैट सिट और उसका रॉल एक छोटी सी चैरी टेबल किसम की organization से ज्यादा कोई recognize करने के लिए त्यार नहीं तो ये एक तो आप यूं कह लें कि ये दुनिया वापस वो दूसरी जंग अजीम के दोर में चली गई जिसमें के बहुत बड़े दुनिया में सादाद पैदा हो गए थे जिसके नतीजे में United Nation को डिवलप किया गया था एक त अब कोई United Nation किसी भी तरीके से मुंसफाना बुनिया दूपे कोई decision नहीं कर सकती चूंकि कोई जो अधारा अपनी करारदा दें खुद अपने अंदर बैठके उनको वीटो करता है तो उसकी हैसियत क्या रह जाती है अब लोग स्वाल ये उठाते हैं कि United Nation में के अंदर United State of America का एक heavy weight किसम का मुलक है जिसके बस वीटो पावर है, security council का permanent member है और United Nation का सबसे बड़ा financial है Soviet Union collapse उने के बाद सबसे ज्यादे पैसे United Nation की जो administrative के लिए बंदोबस्ट के लिए दिये हैं United State of America ने दिये तो वो मुलक जो है उसने आगे एक मुलक रखा हुआ है इसराइल जिसके बारे में उसने तेह किया हुआ है कि इसके खलाब को करारदाद आई नहीं सकती और जो भी आएगी हम उसको वीटो करेंगे, यानि अलान किया हुआ इसको नीग्रो पोर्ट ने जो है डाक्टराइन कहते हैं, जो के दो अजार के लाग बाग जो नीग्रो पोर्ट ने जो है वो United State of America का नमाइंदा था United Nation में, जिसने के बंद कमरे में International Community को बता के बताया था कि भाई आज के बाद हमारी पालिसी ये है कि फारगट अबोट एनी रेजोलुशन अगेंस्ट इसराइल, अगर आपने आज के बाद इसराइल के खलाब को करारदाद लानी है, हमने उसको वीटो करना है, लेकिन उसकी एक एकसेप्शन है, वो ये है कि आप इसराइल के खलाब करारदाद ले आएं, उसकी अगर मजमत आपने करनी है, तो उसके साथ साथ आमास, इसलामी जहाद और इस तरह की दूसरी अर्गनाइजेशन की भी आप मजमत करें, एक ही सेंटेंस में, कि हम इसराइल और आमास की मजमत करते हैं, और दूसरा य तो साथ में आप यह कहें, कि हम इसी सांस में, हमास और इसलामी जहाद की कारवईयों की भी मजमत करते हैं, तो वो करारदाद हम जाने पहेंगे, और वाइस फारगेट अपोर्टेट, कि कोई करारदाद यहां से नहीं गुजरेगी, यह जो डाक्ट्राइन है, इसकी बुन में, वो एगर इस तरह के असूल बनाके, तो अपनी इस तरह की करूनीज क्रियेट करके, प्राक्सीज क्रियेट करके, तो उनको एक्सेप्शन है दिलाता रहे, तो यह दुनिया तो नहीं चल सकती, पर जाहर है कि एक वक्त आएगा, कि दुनिया में कोई यह आवाज उठा रहे हैं, उनके भी बिल्कुल इसी तरह के इंटरेस्ट हैं, जिस तरह यूनाइटि स्टेट अफ अमारिका के हैं, जैसे रूस हो गया या चीन हो गया, अब वो पार्ट अफ दी प्राबलम है, दे आर नाट दो सलूशन, चुके उनके पास भी वीटो है, उनके पास भी स्क निशिस्त है और वो इसको यूज करते हैं, अब ये देखें, एक तो ये मेरी बात बुसी तरह निकल गई, एक तो ये मित खतम हो गई, बस्ट हो गई, कि यूनाइटि नेशन कुछ करेगी, तो दुनिया अपने आपको तनहा बेबस जब फील करना शुरू हो जाए, तो उ उसके अंदर से क्या निकलेगा, मसलिन अब कोई किसी भी नेशन को जो स्ट्रेगल में है, या जिसका किसी के साथ कोई चल रहा है, कोई कानफ्लिक्ट, मसलिन सब सहरा का मराकों के साथ, या साइपरस का, तुर्की के साथ, या किसी और का, उनको कोई कहए, कि ये एशर नेशन का जो है, डंडूरा पीटना, तो वो किस चीज़ की तरफ देखेंगे, वो बंबों की तरफ, दैशत गर्दी की तरफ, खोफनाक अथ्यारों की तरफ, और वो ऐसे खाप देखने शुरू हो जाएंगे, कि हमारे पास दुनिया का कोई ऐसा खोफनाक तरीन तरीका आ है, जिसको आप जी शोर कहते हैं, यानि जिसके अंदर कोई थोड़ा बहुत भी इनसानियत का दर्द और सोचने समयने, उसको इस पे फिकर मंदोना चाहिए, चुकि ये एक बहुत बड़ा बलैक हॉल क्रियेट हो गया है, दुनिया की जो है वो पालिटिक्स में, अब रास में कोई इस तरह की तबदिली लाएंगे के वो अपने मफादात को डिफेंड करेंगे जिनका इस वक्त उसमें मफाद जो है, दूसरा ये है जो ग्लोबल विलिज की आपने बात की, एक बनियादी तोर पे ग्लोबल विलिज का जब आईडिया आया था, तो ये बनियादी कि इसको जो दुनिया की लेफ्ट विंग या दाएंबाजों की कुफ़तें थी, इन्टरनेशनली उन्होंने इसको मुख्ली पावादों से चैलिंज किया था, और चैलिंज करने का उनका मतलब ये था, कि ये आईडिया बुरा नहीं है, ग्लोबल विलिज का, लेकिन ग्लो वाज़े पे आके ठोकरें लगाए, आपकी हींटें उठाए, या कोई ऐसा काम करें जो आप नहीं चाते, चुक्कि ग्लोबल विलिज का मकसद यही है कि आपको वहाँ पे एक्वालिटी और एतराम और इंसाफ की बनियाद पे स्पेस दी जाए, ना कि आपको ड्राद हमका या इस तरीके से जो है वो ग्लोबल विलिज का इसा बनाया जाए, तो वो उसमें इस तरह की चीज़ें देखते थे कि इसमें डिस्क्रिमिनेशन है, इसमें बे इनसाफी है, इसमें ताकत का इस्तमाल हो रहा है, इसमें जो आनफार्चुनेट क्लासीज हैं दुनिया में, उनको मजीद जो है वो तुपाई की तरफ दखिला जा रहा है, जैसे मजदूर हैं, किसान हैं, उनसे जमीने लिए, काश्तकार हैं, उनकी जमीने ली जा रही हैं, या उनकी फसलें, जो है उनको लेके तो ऐसे कौानीन बनाए जा रहा हैं, जैसे डवल्यू टी ओ के अंडर के जिसमें सबसीडीज के खातमे करके यह कमपीटेशन के खातमे के नाम पे उनको एक कमजोर किसम की पोजिशन में लाके खड़ा किया जा रहा है इंटरनेशनली तो इसकी एतने वसी पहमाने पे आपने देखा होगा कि दुनिया के हैर कैपिटल में जलूस निकले जलसे हुए और यही कैफियत थी कि लगता था कि दुनिया एक जो है तसादम के दाने पे आ गई है यह सीटी अफ टरंटो जैसे शेहरों में जहां जो है वो सीवल राइट्स, यूमन राइट्स की इतनी रिस्पक्ट होती है वहां पे पॉलीस ने लोगों पे तिशादद किया जो इसको उपोस करते थे और बाद में यहां की इदालतों ने जो है वो पॉलीस को बाकाईदा इसका जमनदार करार दिया और उनके खलाफ फैसले की है तो यह इंटरनेशनली इस तरह डाकूमेंट हुआ है दुनिया के बेशमार मुलकों में तो वो फैस जो है वो घुजर गया अब ये एक नया फैस है और इसमें आप ये देखेंके एक तरफ तो आप ये देख रहे ना कि जी इसमें डिया रिलिजिसली लेकिन वो जेनोसाइड के खिलाफ हैं तो इस वर सिचुएशन ये है कि एक खास किसम की हकोमत के हाथ में ताकत आ गई है और वो ताकत के बेदरे इस्तमाल को कोई बुरा नहीं समयते हैं और जिस तरह के आपको नजर आ रहा जिस तरीके से वो कर रहे हैं वो किस करके काफी आगे तक चले गए तो इसलिए जो है ये चीज़ जो है ये काफी तश्वीशनाक है इसका रपली का आपको नजर आएगा ये मैं आपको बता दूं दुनिया के बाकी मुलकों में ये बात यहां पे खतम होने वाली नहीं चुकर जब आपके इंटरनेशनल एदा पर या किसी तरीके से उस पर जो है वो चेक एंड बैलन्स रखे जब हमारी रुआइती जो वैल्यूस थी के डेमाकरेसी यूमन राइट्स इन चीज़ों को जो है इन पर साइड पर खड़ा होके इनकी आमायत की जाए और जो इनके खलाफ बात करता है उसकी मगालबत की ज करता हूं कि ये एक डेंजर सिचुएशन है और ये दुनिया को खतरनाक जो है ना वो सिम्मत की तरफ ले जा रही है बस एक और सवाल आप से पूछना चाहता हूं आपने ज्यादा तर जितने भी मेरे जहन में सवाल थी उनके खुद बखुद जवाब दे दिये ये जो कितना होगा और आने वाले वक्त में हम इन मुल्कों की जो इमिग्रेशन पॉलिसीज हैं उन्हें किस तरह से चेंज होता हुआ देख सकते हैं देखें जी ये तो डेफिनेटली जिस दोर से हम गुज़र रहे हैं इसमें इंटरनेशनली फार राइट पालेटिक्स जो है वो फाइदा उठा रही है इस सीचुईशन से बहुत ज़्यदा है वो रूसा वाले से वो इमिग्रेशन के पॉइंट पे भी बहुत ज़्यदा उठा रही है पुलिटिकली अपना एजिंडा पुछ करने के लिए लेकर प्राबलम ये है उसके साथ साथ ही आपने देखा होगा कि ये माहल क्रियेट उने के बावजुद जो इमिग्रेशन की तादाद थी वो कम होने के बज़ाए बड़ी है और बास जग़ों पर दुगनी हुई है जेसे कैनेडा है यानि दुगनी तादाद में इमिग्रेशन आए हैं अब ये क्या वज़ा है उसकी वज़ा ये है कि एक तरफ तो फार राइट है जो इसको एक एथनी सिटी का या हेट का मसला बनाके तो पेश करने कोश्च कर रहा है दूसरी तरफ इन मुलकों की जरूरियात है जिन को साम इस टेट अफ अमारिका से लेकर अस्ट्रेलिया नियुजिल हैं तो ये जो जिनरेशन इस वक्त जो है वो रिटाइड हो रही है या आइंदा दस सालों में जो वर्क फोर्स से लोग ने कर रहे हैं उनको रिपलेज करने के लिए किस तादाद में लोगों की जरूरत है वो इन मुलकों के पास नहीं है और ना हो सकते हैं तो उसको फिर उसको कैसे चलाया जाएगा जाहर है कोई सिस्टम जो है उसको चलाने के लिए आपको तो अफरादी कुगत की जरूरत है यह से लोगों की जो टैक्स पे करें जो सर्व कर सकें मुखलिफ जो है वो स्पेर सिच् रूरत है और जो राइट विंग की तरफ से क्रियेट करदा किस्टम की जो हेट है और जो नफरत है उसको बैलन्स करती है यानि इमिग्रेंट आते रहेंगे मुंकुन है उसमें तोड़ा सा डेमागराफी चेंज हो जाए कि मसले वो पहले इंडिया पाकिस्तान से लोगों क आसान भी नहीं है यानि इमिग्रेंट मिलना भी को आसान काम नहीं है ना चुके पीपल आर नाट जस्ट देर टू टेक वो बैग उठाया और आगे वजाहर है लोग अपनों मुलक इस तरह नहीं छोड़ते अब जिन जिन मुलकों में लोगों के जिन्दा रहने के कि चीज जो है इसको राइट विंग का बहुत बड़ा स्लोकون हने बावजूद इसको खत्म नहीं किया जा सकता जोकि इस तरह फर यहblind मुलक जो है नो यह चल नहीं सकते पिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप इस तरह से ये मुल्क चल नहीं सकते और इस तरह से ये दुनिया भी नहीं चल सकती हमें भी सोचना होगा जो भी कॉन्फिक्ट है कहीं पर भी देखने को मिल रहा है इसका ultimate beneficiary कौन है तो आपको एसास होगा कि कुछ जंगी कूवतों को छोड़ कि इसमें बेशतर जो इंसानियत है उसका कतल हो रहा है और दुनिया भर के जो इनसानियत के अंदर यकीन रखने वाले लोग हैं उनकी जितने भी उमेदें हैं उन पर पानी फेरा जा रहा है आज आपने वक्त दिया बशानी साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया आपसे फिर बात होगी आपका शुक्रिया ना थेंक यू थेंक यू सर